नमस्कार, Drishti I A S के टुडेज GK प्रोग्राम में आपका स्वागत है। सबसे पहले पिछले सेशन का रिकैप देखते हैं। पहला प्रश्न था, हाल ही में खबरों में रहा हर घर दस्तक अभियान निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? इसका सही जवाब था ए और बी दोनों। अगला प्रश्न था, डे लाइट सेविंग टाइम के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, यह एक प्रक्रिया है जिसके तहत गर्मियों के मौसम में सुबह जल्दी होने वाली रोशनी यानी दिन की अवधि का लाभ लेने के लिए ग्रीष्म ऋतु में घड़ियों को मानक समय से आगे कर दिया जाता है। दो, उत्तरी गोलार्ध के देशों में घड़ियां मार्च के अंत में या अप्रैल में एक घंटा आगे सेट की जाती हैं और सितंबर के अंत या अक्टूबर में एक घंटा पीछे सेट कर दी जाती हैं। उपर्युक्त कथनों में से कौन सा यहाँ से सही है या फिर है? इसका सही जवाब था एक और दो दोनों। अगला प्रश्न था, पी एन एस तुगरिल के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, यह एक ऐसा युद्धपोत है जिसमें विश्व स्तरीय स्टील्थ क्षमता है और यह किसी भी रडार को आसानी से चकमा देने में सक्षम है। दो, यह पाकिस्तान की नौसेना के लिए रूस द्वारा निर्मित किए जा रहे चार type zero five four A oblique P युद्धपोतों का पहला हिस्सा है। उपर्युक्त कथनों में से कौन सा यहाँ से सही है या फिर है? इसका सही जवाब था केवल एक। अगला प्रश्न था, केंद्रीय अप्रत्यक्ष कर एवं सीमा शुल्क बोर्ड यानी सी बी आई सी के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, यह वित्त मंत्रालय के अधीन राजस्व विभाग का हिस्सा है। दो, जी एस टी लागू होने के बाद केंद्रीय उत्पाद शुल्क एवं सीमा शुल्क बोर्ड यानी सी बी ई सी का नाम बदलकर सी बी आई सी कर दिया गया। तीन, यह सीमा शुल्क केंद्रीय उत्पाद शुल्क सी जी एस टी और आई जी एस टी लगाने और संग्रह से संबंधित नीति तैयार करने का कार्य करता है। उपर्युक्त कथनों में से कौन से सही हैं? इसका सही जवाब था एक, दो और तीन। अगला प्रश्न था, आचार्य कृपलानी के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, वर्ष उन्नीस सौ बाईस के आसपास जब वे महात्मा गांधी द्वारा स्थापित गुजरात विद्यापीठ में अध्यापन कर रहे थे तब उन्हें आचार्य उपनाम प्राप्त हुआ। दो, स्वतंत्रता के समय वे भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस यानी I N C के अध्यक्ष थे। उपर्युक्त कथनों में से कौन सा यहाँ से सही है या फिर है? इसका सही जवाब था एक और दो दोनों।
अगला प्रश्न था, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, भारतीय रिजर्व बैंक यानी आर बी आई की खुदरा प्रत्यक्ष योजना खुदरा निवेशकों को केवल द्वितीयक बाजारों में सरकारी प्रतिभूतियों यानी जी सेक को ऑनलाइन खरीदने और बेचने का माध्यम उपलब्ध कराती है। दो, रिजर्व बैंक एकीकृत लोकपाल योजना आर बी आई की विनियमित संस्थाओं के खिलाफ ग्राहकों की शिकायतों के समाधान के लिए शिकायत निवारण तंत्र को बेहतर बनाने में मदद करेगी। उपर्युक्त कथनों में से कौन सा यहाँ से सही है या फिर है? इसका सही जवाब था केवल दो। अगला प्रश्न था, राष्ट्रीय खेल पुरस्कार दो हज़ार इक्कीस के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, सिमरनजीत कौर को बॉक्सिंग के क्षेत्र में अर्जुन पुरस्कार दिया गया है। दो, स्पोर्ट्स और गेम्स में उत्कृष्ट प्रदर्शन के लिए अर्जुन पुरस्कार पिछले छह वर्षों की अवधि में अच्छे प्रदर्शन, नेतृत्व, खेल भावना और अनुशासन की भावना के लिए दिया जाता है। उपर्युक्त कथनों में से कौन सा यहाँ से सही नहीं है या फिर है? इसका सही जवाब था केवल दो। अगला प्रश्न था, कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज यानी कॉप के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, कॉप जलवायु परिवर्तन पर संयुक्त राष्ट्र फ्रेमवर्क कन्वेंशन यानी U N F C C C का निर्णय लेने वाला सर्वोच्च निकाय है। दो, कॉप सत्ताईस दो हज़ार बाईस का आयोजन मिस्र के शर्म अल शेख में किया जाएगा। तीन, कॉप की पहली बैठक मार्च उन्नीस सौ पचानवे में बॉन जर्मनी में आयोजित की गई थी। उपर्युक्त कथनों में से कौन सा यहाँ से सही है या फिर है? इसका सही जवाब था केवल एक और दो। अगला प्रश्न था, नोरोवायरस के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, इसे विंटर वॉमिटिंग बग के तौर पर भी जाना जाता है। दो, गले में खराश नोरोवायरस के प्रमुख लक्षणों में से एक है। उपर्युक्त कथनों में से कौन सा यहाँ से सही है या फिर है? इसका सही जवाब था एक और दो दोनों। अंतिम प्रश्न था, प्रवर्तन निदेशालय के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, इसे केवल धन शोधन निवारण अधिनियम दो हज़ार दो से अपनी शक्तियां प्राप्त होती हैं। दो, इसकी स्थापना एक मई उन्नीस सौ छप्पन को हुई थी। उपर्युक्त कथनों में से कौन सा यहाँ से सही है या फिर है? इसका सही जवाब था केवल दो। शुरुआत करते हैं आज के सेशन की। सबसे पहले देखेंगे अभ्यास प्रश्न। एशिया प्रशांत आर्थिक सहयोग यानी एपेक फोरम के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, यह एशिया प्रशांत की बढ़ती निर्भरता का लाभ उठाने के लिए दो हज़ार में स्थापित एक क्षेत्रीय आर्थिक मंच है। दो, इसका उद्देश्य क्षेत्रीय आर्थिक एकीकरण को बढ़ावा देकर संतुलित, समावेशी, सतत, अभिनव एवं सुरक्षित विकास और समृद्धि को बढ़ावा देना है। उपर्युक्त कथनों में से कौन सा यहाँ से सही है या फिर है? केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, या फिर ना तो एक और ना ही दो। इसका सही जवाब है ऑप्शन बी, केवल दो।
न्यूजीलैंड इस वर्ष के एशिया प्रशांत आर्थिक सहयोग यानी ए पी ई सी मंच की मेजबानी कर रहा है। जान लेते हैं एशिया प्रशांत आर्थिक सहयोग यानी एपेक के बारे में। यह एशिया प्रशांत की बढ़ती निर्भरता का लाभ उठाने के लिए वर्ष उन्नीस सौ नवासी में स्थापित एक क्षेत्रीय आर्थिक मंच है, इसलिए कथन एक गलत है। इसका उद्देश्य क्षेत्रीय आर्थिक एकीकरण को बढ़ावा देकर संतुलित, समावेशी, सतत, अभिनव एवं सुरक्षित विकास और समृद्धि को बढ़ावा देना है, इसलिए कथन दो सही है। इसमें इक्कीस सदस्य देश हैं। Australia, Brunei Darussalam, Canada, Chile, चीन, हांगकांग, चीन, इंडोनेशिया, जापान, दक्षिण Korea, Malaysia, Mexico, New Zealand, Papua New Guinea, Peru, Philippines, रूस, Singapore, Chinese Taipei, Thailand, America और वियतनाम। तो इस तरह इस प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन बी केवल दो।
हमारे वीडियो अंग्रेजी में देखने के लिए फॉलो करें हमारा ही दूसरा YouTube channel Drishti I A S English.
आज के सेशन का पहला प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, माओवादी विचारधारा का केंद्रीय विषय राज्य की सत्ता पर कब्जा करने के साधन के रूप में हिंसा और सशस्त्र विद्रोह करना है। दो, नक्सलवाद को माओवाद भी कहा जाता है। उपर्युक्त कथनों में से कौन सा या से सही है या फिर है? केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, या फिर ना तो एक और ना ही दो। इसका सही जवाब है ऑप्शन सी, एक और दो दोनों, यानी दोनों कथन सही हैं। हाल ही में छत्तीसगढ़ की सीमा पर गढ़चिरौली महाराष्ट्र में हुई मुठभेड़ में माओवादी सेंट्रल जोन कमेटी के सदस्य मिलिंद तेलतुम्बडे सहित छब्बीस नक्सली मारे गए। वामपंथी चरमपंथी, जिन्हें दुनिया भर में माओवादी कहा जाता है, भारत में उन्हें नक्सली के तौर पर जाना जाता है, इसलिए कथन दो सही है। माओवादी विचारधारा का केंद्रीय विषय राज्य की सत्ता पर कब्जा करने के साधन के रूप में हिंसा और सशस्त्र विद्रोह करना है, इसलिए कथन एक सही है। गौरतलब है कि नक्सलवाद शब्द की उत्पत्ति पश्चिम बंगाल के नक्सलबाड़ी गांव से हुई थी। यह जमींदारों द्वारा किसानों के उत्पीड़न के चलते विद्रोह के तौर पर उभरा। यह आंदोलन पूर्वी भारत में छत्तीसगढ़, ओडिशा और आंध्र प्रदेश जैसे राज्यों के कम विकसित क्षेत्रों में फैल चुका है। तो इस तरह इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन सी, एक और दो दोनों। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, वायु गुणवत्ता सूचकांक यानी ए क्यू आई लंबी अवधि में वायु गुणवत्ता की रिपोर्टिंग के लिए एक सूचकांक है। दो, ग्राउंड लेवल ओजोन और एयरबोर्न पार्टिकल्स दो ऐसे प्रदूषक हैं जो भारत में मानव स्वास्थ्य के लिए सबसे बड़ा खतरा है। उपर्युक्त कथनों में से कौन सा यहाँ से सही है या फिर है? केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, या फिर ना तो एक और ना ही दो। इसका सही जवाब ऑप्शन बी, केवल दो।
पिछले कुछ दिनों से दिल्ली और आसपास के क्षेत्रों में हवा की गुणवत्ता गंभीर यानी सीवियर स्तर पर है। इसके चलते दिल्ली सरकार ने वायु और धूल प्रदूषण के स्थानीय स्रोतों को नियंत्रित करने के लिए घर से काम को प्रोत्साहित करते हुए शैक्षणिक संस्थानों को बंद करने और निर्माण गतिविधियों पर प्रतिबंध लगाने का फैसला किया है। जान लेते हैं वायु गुणवत्ता सूचकांक के बारे में। यह दैनिक वायु गुणवत्ता की रिपोर्टिंग के लिए एक सूचकांक है, इसलिए कथन एक गलत है। यह उन स्वास्थ्य प्रभावों पर केंद्रित है जिन्हें प्रदूषित हवा में सांस लेने के कुछ घंटों या दिनों के भीतर अनुभव किया जा सकता है। इसके तहत आठ वायु प्रदूषकों को शामिल किया गया है। Ground level ozone, P M ten, P M two point five, carbon monoxide, sulphur dioxide, nitrogen dioxide, ammonia, सीसा यानी लेड। ग्राउंड लेवल ओजोन और एयरबोर्न पार्टिकल्स दो ऐसे प्रदूषक हैं जो भारत में मानव स्वास्थ्य के लिए सबसे बड़ा खतरा है, इसलिए कथन दो सही है। तो इस तरह इस प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन बी केवल दो। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, केंद्रीय अन्वेषण ब्यूरो यानी सी बी आई एक सांविधिक निकाय है। दो, इसकी स्थापना संथानम समिति की सिफारिश पर की गई थी। तीन, यह गृह मंत्रालय के प्रशासनिक नियंत्रण में कार्य करता है। उपर्युक्त कथनों में से कौन सा यहाँ से सही है या फिर है? केवल एक और दो, केवल दो, केवल एक और तीन या फिर एक, दो और तीन। इसका सही जवाब है ऑप्शन बी केवल दो। हाल ही में राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने केंद्रीय अन्वेषण ब्यूरो और प्रवर्तन निदेशालय के निदेशकों के कार्यकाल को पांच साल तक यानी दो साल से बढ़ाकर बढ़ाने के लिए दो अध्यादेश जारी किए हैं। उन्नीस सौ तिरसठ में सी बी आई की स्थापना गृह मंत्रालय के एक प्रस्ताव द्वारा की गई थी। सी बी आई एक सांविधिक निकाय नहीं है। हालांकि यह दिल्ली विशेष पुलिस स्थापना अधिनियम उन्नीस सौ छियालीस से अपनी शक्तियां प्राप्त करता है, इसलिए कथन एक गलत है। भ्रष्टाचार की रोकथाम के लिए बनी उन्नीस सौ बासठ से चौंसठ संथानम समिति द्वारा सी बी आई की स्थापना की सिफारिश की गई थी, इसलिए कथन दो सही है। सी बी आई कार्मिक, लोक शिकायत और पेंशन मंत्रालय के कार्मिक एवं प्रशिक्षण विभाग यानी डी ओ पी टी के प्रशासनिक नियंत्रण में आता है, इसलिए कथन तीन गलत है। तो इस तरह इस प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन बी केवल दो। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से भुगतान संतुलन यानी बी ओ पी के घटकों में शामिल है। एक चालू खाता, दो पूंजी खाता, तीन भूल चूक यानी एरर्स एंड ओमिशंस, चार विदेशी मुद्रा भंडार। निम्नलिखित विकल्पों में से सही कूट का चयन कीजिए। केवल एक और तीन, केवल एक, दो और चार, केवल दो, तीन और चार या फिर एक, दो, तीन और चार। इसका सही जवाब है ऑप्शन डी एक, दो, तीन और चार।
ब्रिटिश ब्रोकरेज बार्कलेज की हालिया रिपोर्ट के मुताबिक जुलाई दो हज़ार इक्कीस से भारत का व्यापार घाटा लगातार बढ़ रहा है। बी ओ पी तैयार करने के लिए एक देश और शेष विश्व के बीच मौद्रिक लेन देन का चालू खाता, पूंजी खाता और भूल चूक के अंतर्गत वर्गीकृत किया जाता है। यह विदेशी मुद्रा भंडार में परिवर्तन को भी दर्शाता है। चालू खाता, इसके तहत दृश्य मदों जिन्हें पोर्ट पर रिकॉर्ड किया जा सकता है और अदृश्य मदों यानी सेवाएं और चालू हस्तांतरण के आयात और निर्यात को रखा जाता है। पूंजी खाता, इसके तहत किसी देश के निवासियों तथा शेष विश्व के मध्य एक वित्तीय वर्ष में की जाने वाली उन सभी आर्थिक लेन देन का ब्यौरा रखा जाता है जिनसे परिसंपत्तियों के स्वामित्व में परिवर्तन आता है। बाह्य वाणिज्यिक उधार यानी ई सी बी, प्रत्यक्ष विदेशी निवेश, विदेशी पोर्टफोलियो निवेश आदि पूंजी खाते का हिस्सा है। भूल चूक, कभी कभी भुगतान संतुलन संतुलित नहीं होता है। इस असंतुलन को बी ओ पी में भूल चूक के तौर पर दिखाया जाता है। यह सभी अंतर्राष्ट्रीय लेन देन को सटीक रूप से रिकॉर्ड करने में किसी देश की अक्षमता को दर्शाता है। और विदेशी मुद्रा भंडार में परिवर्तन, इसके तहत आर बी आई द्वारा धारित विदेशी मुद्रा परिसंपत्तियों में परिवर्तन और विशेष आहरण अधिकार यानी एस डी आर शेष में भी परिवर्तन शामिल है। अतः विकल्प डी सही है। तो इस तरह इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन डी एक, दो, तीन और चार। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, यह सिद्धांत उन्नीस सौ बारह में Alfred Wegener द्वारा दिया गया था। दो, सभी महाद्वीपों में से एक महाद्वीपीय भूखंड का निर्माण हुआ जिसे पैंजिया कहा गया। तीन, पैंथालासा नामक एक विशाल महासागर मौजूद था जो पैंजिया को घेरे हुए था। उपर्युक्त कथन सबसे उपयुक्त रूप से निम्नलिखित में से किस भूवैज्ञानिक सिद्धांत से संबंधित है? महाद्वीपीय विस्थापन सिद्धांत, सागरीय अधस्थल विस्तार सिद्धांत, संवहन धारा सिद्धांत या फिर इनमें से कोई भी नहीं। इसका सही जवाब है ऑप्शन ए, महाद्वीपीय विस्थापन सिद्धांत। एक नए अध्ययन ने सुझाव दिया है कि सबसे पहला महाद्वीपीय भूखंड दो दशमलव पाँच अरब साल पहले महाद्वीपीय विस्थापन सिद्धांत के अनुसार के बजाय तीन दशमलव दो अरब साल पहले उभरा। जान लेते हैं महाद्वीपीय विस्थापन सिद्धांत के बारे में। यह सिद्धांत महासागरों और महाद्वीपों के वितरण से संबंधित है। यह सिद्धांत पहली बार उन्नीस सौ बारह में एक जर्मन मौसमविद Alfred Wegener ने दिया था। इस सिद्धांत के अनुसार आज के सभी महाद्वीप एक भूखंड यानी पैंजिया के भाग थे, जो एक बड़े महासागर यानी पैंथालासा से घिरा हुआ था। लगभग दो सौ मिलियन वर्ष पहले पैंजिया विभाजित होना शुरू हुआ और क्रमशः उत्तरी और दक्षिणी भूखंडों का निर्माण करते हुए लॉरेशिया और गोंडवाना लैंड के तौर पर दो बड़े महाद्वीपीय पिंडों में टूट गया। इसके बाद लॉरेशिया और गोंडवाना लैंड विभिन्न छोटे महाद्वीपों में टूटते रहे, जो आज भी मौजूद हैं। अतः विकल्प ए सही है। तो इस तरह इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन ए, महाद्वीपीय विस्थापन सिद्धांत।
अगला प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, हर साल पंद्रह नवंबर को Janjatiya Gaurav Diwas के तौर पर मनाया जाएगा। दो, भगवान बिरसा मुंडा स्मृति उद्यान सह स्वतंत्रता सेनानी संग्रहालय ओडिशा में स्थित है। तीन, पंद्रह नवंबर को झारखंड राज्य स्थापना दिवस के तौर पर भी मनाया जाता है। उपर्युक्त कथनों में से कौन से सही हैं? केवल एक और दो, केवल एक और तीन, केवल दो और तीन या फिर उपर्युक्त सभी। इसका सही जवाब है ऑप्शन बी, केवल एक और तीन। देश आज यानी पंद्रह नवंबर आदिवासी स्वतंत्रता सेनानी भगवान बिरसा मुंडा की जयंती को Janjatiya Gaurav Diwas के तौर पर मना रहा है, इसलिए कथन एक सही है। इस मौके पर प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी द्वारा आज भगवान बिरसा मुंडा स्मृति उद्यान सह स्वतंत्रता सेनानी संग्रहालय के उद्घाटन किया गया। यह अत्याधुनिक भगवान बिरसा मुंडा स्मृति उद्यान सह स्वतंत्रता सेनानी संग्रहालय झारखंड के रांची में अड़तीस एकड़ भूमि के क्षेत्र में है, इसलिए कथन दो गलत है। पंद्रह नवंबर को झारखंड राज्य स्थापना दिवस के तौर पर भी मनाया जाता है, इसलिए कथन तीन सही है। तो इस तरह इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन बी, केवल एक और तीन। अगला प्रश्न है, हाल ही में खबरों में रहा रानी कमलापति रेलवे स्टेशन निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? ओडिशा, असम, मध्य प्रदेश या फिर केरल। इसका सही जवाब है ऑप्शन सी, मध्य प्रदेश। हाल ही में प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने भोपाल में पुनर्विकसित रानी कमलापति रेलवे स्टेशन का उद्घाटन किया। गोंड साम्राज्य की बहादुर और निडर रानी कमलापति के नाम पर पुनर्विकसित रानी कमलापति रेलवे स्टेशन मध्य प्रदेश का पहला विश्व स्तरीय रेलवे स्टेशन है, इसलिए विकल्प सी सही है। गौरतलब है कि सार्वजनिक निजी भागीदारी यानी पी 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 मॉडल में पुनर्विकसित इस स्टेशन को आधुनिक विश्व स्तरीय सुविधाओं के साथ ग्रीन बिल्डिंग के तौर पर डिजाइन किया गया है। इसमें दिव्यांगजनों के लिए आवागमन की सुलभता को भी ध्यान में रखा गया है। इस स्टेशन को एकीकृत मल्टी मॉडल परिवहन के हब के तौर पर भी विकसित किया गया है। तो इस तरह इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन सी, मध्य प्रदेश। अगला प्रश्न है, वायु गुणवत्ता प्रबंधन आयोग यानी सी ए क्यू एम के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, इस आयोग का नेतृत्व एक पूर्णकालिक अध्यक्ष करता है जो भारत सरकार में सचिव या राज्य सरकार में मुख्य सचिव रहा हो। दो, यदि इसके निर्देशों का उल्लंघन किया जाता है तो आयोग के पास पांच वर्ष तक की जेल अथवा एक करोड़ रुपए जुर्माना अथवा दोनों सजा की शक्ति होगी। उपर्युक्त कथनों में से कौन सा यहाँ से सही है या फिर है? केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों या फिर ना तो एक और ना ही दो। इसका सही जवाब है ऑप्शन सी, एक और दो दोनों, यानी दोनों कथन सही हैं।
Delhi N C R क्षेत्र और इसके आसपास के क्षेत्रों में वायु प्रदूषण चिंता का विषय बना हुआ है। इसके मद्देनजर राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र और आसपास के क्षेत्रों में वायु गुणवत्ता प्रबंधन आयोग द्वारा आकस्मिक आधार पर एक महत्वपूर्ण बैठक बुलाई गई। जान लेते हैं the Commission for Air Quality Management in the National Capital Region यानी एन सी आर के बारे में। राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र यानी एन सी आर और आसपास के क्षेत्रों में वायु गुणवत्ता प्रबंधन आयोग एक अध्यादेश द्वारा अस्तित्व में आया एक वैधानिक प्राधिकरण है। इस अध्यादेश के जरिए केंद्र सरकार ने दिल्ली एन सी आर के लिए पर्यावरण प्रदूषण रोकथाम और नियंत्रण प्राधिकरण यानी ई पी सी ए को भी भंग कर दिया। आयोग का नेतृत्व एक पूर्णकालिक अध्यक्ष करता है जो भारत सरकार में सचिव या राज्य सरकार में मुख्य सचिव रहा हो, इसलिए कथन एक सही है। यदि इसके निर्देशों का उल्लंघन किया जाता है तो आयोग द्वारा दंड के तौर पर पांच वर्ष तक की जेल अथवा एक करोड़ रुपए जुर्माना अथवा दोनों सजा दी जा सकती हैं, इसलिए कथन दो सही है। तो इस तरह इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन सी, एक और दो दोनों। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस खेल को दो हज़ार बाईस के राष्ट्रमंडल खेलों में शामिल किया जाएगा? जूडो, फेंसिंग, घुड़सवारी या फिर महिला क्रिकेट? इसका सही जवाब है ऑप्शन डी, महिला क्रिकेट। राष्ट्रमंडल खेलों यानी कॉमनवेल्थ गेम्स के कार्यक्रम आयोजकों ने घोषणा की है कि महिला क्रिकेट को टी ट्वेंटी प्रारूप के साथ दो हज़ार बाईस के राष्ट्रमंडल खेलों में शामिल किया जाएगा। महिला क्रिकेट को अगले साल उनतीस जुलाई को दो हज़ार बाईस के राष्ट्रमंडल खेलों बर्मिंघम, यूनाइटेड किंगडम में शामिल किया जाएगा। पहला यानी उद्घाटन मैच भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच होगा और फाइनल मैच सात अगस्त को खेला जाएगा। अतः विकल्प डी सही है। तो इस तरह इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन डी, महिला क्रिकेट। अंतिम प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा Wilbur Smith का पहला प्रकाशित उपन्यास है? When the Lion Feeds, the Burning Shore, War Cry या फिर अ स्पैरो फॉल? इसका सही जवाब है option A, When the Lion Feeds. हाल ही में विश्व प्रसिद्ध लेखक Wilbur Smith का अठासी वर्ष की आयु में निधन हो गया। एक लेखक के रूप में अपने दशकों लंबे करियर के दौरान स्मिथ ने उनचास उपन्यास लिखे, जिनकी तीस से अधिक भाषाओं में दुनिया भर में एक सौ चालीस मिलियन से अधिक प्रतियां बिकी। विल्बर एडिसन स्मिथ नौ जनवरी उन्नीस सौ तैंतीस से तेरह नवंबर दो हज़ार इक्कीस उत्तरी रोडेशिया, वर्तमान में जाम्बिया में जन्मे दक्षिण अफ्रीकी ब्रिटिश उपन्यासकार थे। उनका पहला उपन्यास when the lion feeds उन्नीस सौ चौंसठ में प्रकाशित हुआ था। अतः विकल्प ए सही है। तो इस तरह इस प्रश्न का सही जवाब है option A, When the Lion Feeds.
अब नोट कर लेते हैं आज का अभ्यास प्रश्न। Kaiser-i-Hind तितली के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, इसका शाब्दिक अर्थ है भारत का सम्राट। दो, यह तितली भारत में केवल पूर्वी हिमालय में छह हज़ार से दस हज़ार फीट की ऊंचाई पर पाई जाती है। तीन, इसे अरुणाचल प्रदेश की राज्य तितली घोषित किया गया है। उपर्युक्त कथनों में से कौन सा या से सही है या फिर है? केवल एक और दो, केवल दो, केवल एक और तीन या फिर एक, दो और तीन। इसका उत्तर हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर भेजिएगा। अगले सेशन में नए प्रश्नों के साथ मिलेंगे, तब तक के लिए धन्यवाद।